खाल स कि एक यार सांदर शेट था नचानथ के साथ प्रब्लम यह थी कि बहुत दान्द पुन करता था पो घजाब यूंद करें बोले मेरा नाम कहा लगे गी struggled पर उसने खर्चा इतना किया इतना किया कि पूरी दुनिया उसको जानने लग गए पर उस दिवानगी में अपना घर खो बैटा अरे अगर साब हो गया उसका एक टाइम ऐसा आया कि आलत यह हो गई कि खाने के बंदे पर उसकी पत्नी ने एक दिन सुना कि पास वाले गाउं म एक सेठ है और उनकी पत्नी सिद्ध है और वो पुन्य खरीद रही है जा बोल रहे है तो शेट को बोला उसने के आपने तो इतने की आप एक काम कर अपना पुन्य बेचके आजो बोला यह तो काम मेरा बढ़िया हो जाएगा यह रवाना होने से पहले पत्नी ने क्या क्या चार रोटिया इसको कि रस्ते में खाने के लिए आपको छीए तो चार रोटिया आप लेके जाए अब यह प्यार से वहां से रवाना हुआ पहले के जमाना था पैदल चलते जा रहा है जंगल आया अब उसको दोफर को भूक लगी तो पेड़ के नीचे यह बैढ गया अप अब दूसरी कुटियां का बच्चा बारा है तो दूसरी देहर में वह तीसरी दी अब उसके बागे एक बच्ची यार खालू फिर देखा कि वह कुटी खुद भी भूक है तो वह चौती भी उसने खालो यार अब जो होगा वह देखा लिए और वहां से वह फिर वहां रव आदा गंटा तो किसने बोला कि मैंने ये काम किया ये काम किया अपने नाम के लिए किया कोई निश्वारत काम अपने कुछ तो बोला ठीक है फिर क्या किया कि थोड़ी देर हुई वह जैसे रवाना हुगा ना उसको बोला कि आप जाओ मत आपने आज को एक शांदर काम किया है वह काम का कर पुर्णिया आप बेचना चाहो तो तो आज तो मेरे पाद अभी खाने को पैसे नहीं क्या का अच्छा काम कर बोले वह पुर्णिय में है बोले तो हाथ हो बेच्छो उसको प्रैसे के बांदे पड़े तो बोले नहीं जार रोटिया रखोंगी और उन चार रोटियों के बदले जितना वजन होगा उतने हीरे दूंगे वाँ घजब अब वो चार रोटिया रखी और सामने हीरे तोलने अब उसके मन में आया जिन्दगी बर जो काम किया उसके कोई वैल्यू नहीं और इतना यह वैल्यू है तो पीछे की जिन्दगी और मैनद करके निकाल लूगा यह तो पुर्णिय बेचिवा नहीं आपका रहने तो अभी अभी मैं तो एच्या वापिस पुर्णिय मेरा लि अब रहा है साम को घर आने से पहले पहले जिस पेड के निचे रुका था ना बोला यार जाओंगा गर पे कले होगी कि कुछ लेके नहीं आए और मेरे को भूग लगी है तो करूं क्या तो वो क्या किया उजिदर से पत्तर फतर ले दिया और एक पूरा पूरा बांध लिया पूचूंगी तो बोलूँगा पर इतना उन्होंने दिया है पोल रखा और गर पे आया गर पे आया और बहटा वाँ पे पैठा तो उसकी प्रत्नी ने बोला के भी हाथ पाँ धूलो देख लिया कुछ समान तो माल तो अब इसकी बोला के नहीं खाना किला दो मुझे उसको पूरा का पूरा पूरा मिसार दाज़े और आप दो सोचो कि मिस्वार्थ बहाँ से आखिया और वो देखो के पूरा का पूरा निश्वार्थ आज़े और करोड़ रुपी आगे तो काम करो बॉस जिन्दगी में काम करो पर निश्वार्थ बासे करो